इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं समोह 2 और उप समोह 4 सहाएक संपरिक्षक कनिस्क सहाएक एबम डेटा एंटरी आफ़टर के संदर में तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हमने डिसस किया हुआ है यह तॉप जीके के बारे में जो कि आपके एक्जाम के लिए काफी महत्पूर्ण साबित होगा तो फ्रेंड्स अगर आप इस चलनल पर नए है तो चलनल को सबस्क्राइब कर लिए ताकि आने वाली हर वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके ओके फ्रेंड्स तो चलिए स्टार्ट करते हैं फरस्ट कोशन है चचाई जलप्रपात की जिले में है तो चचाई जलप्रपात रिवा जिले में इस्थित है मत प्रदेश के किस इस्थान में स्टेट फोरेंसिक साइन्स लिबरिटीज का मुख्याले है तो कहां पर है इसका मुख्याले है सागर जिले में है किस मुल्य पर दीन दयाल अंतियोदय रसोई यूजना के इतहत गरीबों को पूर्ड पोसक फोजन परदान किया जाएगा तो कितने रुपे में परदान किया जाएगा या किया जाता है पांच रुपे में राइट अंसर फ्रेस्ट नेक्स कोश्चन है देवी अहल्यावाई पुरुसकार को किस वर्स में इस्थापित किया गया था तो किस वर्स में इस्थापित किया था उन्निस सो संतान्य में इस्थापित किया गया था सिंगरोली को जिला कब बनाया गया मतलब कि सिंगरोली जिला कब अस्तुत्य में आया था तो कब अस्तित में आया था राइट अनसर 24 माई 2008 को बनाय गया था ओके फ्रेंट्स next question है निल्खित में से किसे सबसे पुराना ख्याल घराना कौन सा घराना है तो कौन सा सबसे पुराना ख्याल घराना है गवालियर घराना राइट अंसर गुवालियर घराना नेस्ट कोश्चन है निल लिखीत नदियों में से कौँ सी नदी अरब सागर में मिलती है या अरब सागर से मिलती है तो कौँ सी नदी मिलती है तापती नदी अरब सागर से मिलती है तो किसके संपादक थे करम बीर राश्ट्री परेटन पुरुसकार 2016 में कौ से परेटन अस्थान इस्थान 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 इस निर्मारी कहां पे है? तो कहां पे है? फिर इस दी ओर्डनेस विकल फैक्टरी situated in मद्वरदेश तो ये है आपके जबलफूर में राइट आंसर जबलफूर नेस्ट कोशन है हिंडोला महल कहां पे इस्थित है? तो हिंडोला महल मंडू में इस्थित है नेक्स कोश्चन है मद्वर्देश के पहले गैर कांग्रेशी मुख्यमंत्री कौन थे तो मद्वर्देश के पहले गैर कांग्रेश मुख्यमंत्री थे गोविंद नरायन सिंग राइट अंसर हो जाएगा गोविंद नाराण सिंग नेस्ट कोश्चन है निम्लिक में से कौन यूनानी चिकिस्था के साथ सम्मंधित है तो कौन सम्मंधित है यूनानी चिकिस्था से हकीम, शैयद, जिलूर, रह्मान राइट अंसर फ्रेस्ट नेक्स कोशन है खर्भुजा महल मदवर्देश के किस जिले में इस्थित है घर्भुजा महल मदवर्देश के किस जिले में इस्थित है धार जिले में इस्थित है राइट अंसर धार जिला नेक्स कोशन गोविंदगर महल किस जिले में इस्थित है गोविंदगर महल रिवा जिले में इस्तित है राइट अंसर राइवा जिला नेक्स कोशन है भोला मारू की लोक वारता जो की मालवा निमाड और बुंदेल खंड छेतर में लोक प्री है बास्तो में किस राज़ी में आता है तो ये आता है आपके राजस्थान से आता है राइट अंसर क्या हो जाएगा राजस्थान नेक्स्ट मदपरदेश सीमेंट का भारत का किस नमबर का सबसे बड़ा उत्पादक है तो किस नमबर का उत्पादक है सबसे बड़ा तीसरे नम्मर का सबसे बड़ा उत्पादक है नेक्स कोश्चन है देश एक राग है में कार के लिए कौन प्रसिद्ध है देश एक राग है कार में कौन प्रसिद्ध है इसके लिए भागवत रावत राइट अंसर क्या हो जाएगा भागवत रावत निन्वे से किस वर्ष में मद्ध प्रदेश के स्टेट प्लानिंग बोर्ड का नाम बतल कर स्टेट प्लानिंग कमीशन नाम रख दिया गया था तो कब रखा गया था ये रखा था 2007 में तो फ्रेंट्स थैंक्यू फॉर वाचिंग इस वीडियो में इतना ही नेस्ट डेल लेके मा आते हैं नेस्ट वीडियो ओके थैंक्यू बावाई थैंक्यू फॉर वाचिंग